तो guys Indian bike driving 3D के शहर में अटैक कर दिया हमारे शहर पर दो दो टाइटन्स ने, जो कि हमारे शहर पे बहुत ज़्यादा ही तबाही मचा रहा है और ये बेकसूर मासूम लोगों को मार रहा है। तो क्या हमारा फ्रैंकलिन इसको हरा पाएगा? तो आज ना गाइस हमारा फ्रैंकलिन जो कि अपने दादाजी के पुराने ज़माने की कंप्यूटर चला रहा था, जिसमें मुझे दो दो जो कि वीडियोस इसमें मिली है, जो कि हमारा शहर उस समय नया नया ही बना था। तो इसको क्लिक करते हैं। अबे यार ये क्या गाइस, ये तो एक लीवर है और ये एक सीक्रेट लीवर है जो कि किसी को अब तक नहीं पता, सिर्फ फ्रैंकलिन को ही पता है। तो गाइस सीक्रेट लीवर है और हमें पता चल चुका है। तो यार चलते हैं, शायद से इस लीवर को खींचने के बाद जो कि हमें खजाना मिल जाए पुराने ज़माने का, तो मज़ा ही आ जाएगा और मैं बहुत ज़्यादा ही अमीर बन जाऊंगा और मैं एक नया बंगला खरीद लूँगा। तो चलते हैं फिर अपनी उठाते हैं बाइक और निकलते हैं। यार ये कैसा हो सकता है कि हम उतने दिन से हम लोग जा रहे हैं, आज तक हम लोगों ने इस लीवर को देखा ही नहीं, मतलब कि हम लोग जैसे इतने ऊपर गए ही नहीं तो देखेंगे क्या। तो चलते हैं फिर पहुंच चुके हैं रैंप एरिया पे और रैंप एरिया के कंटेनर पर मुझे चढ़ना पड़ेगा इस लीवर को देखने के लिए, जो कि गाइस देखने में काफ़ी खतरनाक लग रहा था। और फिर चढ़ते हैं इस कंटेनर एरिया पे। भाई साहब यहाँ से जंप, बस फ्रैंकलिन नीचे मत गिरना यार प्लीज़ भाई। अबे यहाँ पर, अबे ये पहले तो दीवार नहीं थी और ये अचानक से कहाँ से आ गया, और मेरी बाइक तो आगे चल भी नहीं पा रहा यार। अच्छा सामने एक थार दिख रहा है, बाइक को यहीं पर छोड़ते यार, ये तो फिसलते फिसलते जा रहा है नीचे की तरफ ही, शायद से मैं नीचे गिर जाऊंगा। ये कौन ऐसा कर रहा है यार, ये दीवार और ये थार कहाँ से आ गया यार, एक बैग से अचानक मेरे सामने आ चुका है। ये कोई जादू कर रहा है या फिर किसी का साजिश फ्रैंक ये है यार, मुझे तो समझ में नहीं आ रहा। तो फिर थार को लेकर निकलते हैं आगे की तरफ, शायद से मुझे थार से ही मैं पहुंच जाऊंगा, लेकिन यार मुझे क्लियर से यहाँ पर रास्ता दिख नहीं रहा और मेरी थार जो है ना टकाटक वैसे चल रहा है। मुझे तो लगता है कि थार पहुंच जाएगा यार ऊपर की तरफ, लेकिन यार यहाँ पर एक दिक्कत है, सामने जो टर्निंग है ना यार, वहाँ पर हो सकता है कि थार गिर जाए या भाई अबे रुक यार, रुक रुक भाई, अभी नीचे गिर जाता है यार। यहाँ पर मुझे रोकना पड़ेगा, रास्ता आगे देखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पर जो है ना बहुत दिक्कत। अबे यार यहाँ पर अब कौन लगा दिया यार, इसको घेर दिया है, थार तो आगे जा ही नहीं रहा यार। अबे मुझे उतरना पड़ेगा यहाँ पर, अब पैदल मेरा फ्रैंकलिन तो चढ़ जाएगा भाई। चल अबे ये साइकिल आ चुका है यहाँ पर, अब क्या भाई, अब मुझे साइकिल से जाना पड़ेगा, मतलब मुझे कोई टास्क दे रहा है कंप्लीट करने के लिए क्या, तब जा कर के मुझे ये लीवर मिलेगा।
अबे यार ये तो किसी को भी पता नहीं था, मगर फ्रैंकलिन के दादाजी को कैसे पता चला? लगता है ये कोई सीक्रेट एजेंसी में काम कर रहे होते, करते होंगे। अबे यार यहाँ पर एक और साइकिल पड़ी हुई है। यार ये रास्ता कैसा है भाई? यहाँ पर भी रास्ता घिरा हुआ है। यार यहाँ पर तो नहीं लगता कि हमारा फ्रैंकलिन इस दीवार के ऊपर चढ़ पाएगा, क्योंकि यार बहुत ऊंचा दीवार है। मगर ट्राई करके देखते हैं, शायद से हमारा फ्रैंकलिन फ्रैंकलिन इसके ऊपर चढ़ जाए। अबे चढ़ गया भाई, अबे चढ़ गया, बस नीचे नहीं गिरना। अबे यार सीधा नहीं उतर सकता था क्या भाई साहब? यार बहुत ज़्यादा ही चोट लग चुकी है। अबे ये सामने कुछ बाइक दिख रही क्या? अबे भाई ये तो निंजा एच टू आर लग रही है भाई। अबे यार इसी को लेकर के चलते भाई आगे तरफ। यार ये बाइक, ये दीवार यहाँ पर कौन रख रहा है, मुझे समझ में नहीं आ रहा। वैसे मुझे यहाँ पर कुछ दिक्कत, कुछ डाउट तो लग रहा है, बस नीचे नहीं गिरना भाई, पावरफुल बाइक है। अबे पहुँच चुका हूँ। और ये सामने देख लो यार, इसको किसने घेर दिया ये जाल से। अबे यार इसकी तरफ मुझे रास्ता लग रहा है, यहाँ से मैं उतरता हूँ बाइक से और यहाँ पर मुझे रास्ता ऐसा लग रहा है जैसे मैं चढ़ सकता हूँ। ये चढ़ गया बंदा। अबे यार यहाँ पर तो घिरा हुआ है, यहाँ से मैं चढ़ भी नहीं सकता हूँ। अबे ये तो दिक्कत हो गई यार, ये कौन कर रहा है भाई ऐसा भाई। यहाँ पर मुझे इसके लिए बहुत ज़्यादा ही मेहनत करना पड़ेगा। एक रास्ता तो मुझे मिल चुका है जो कि नीचे जाने के बाद, अबे यार सीधा ये उतरता ही नहीं है, सिर्फ जहाँ तहाँ से कूद जा रहा है भाई। बहुत ज़्यादा चोट लग रही है यार इसको। फ्रैंकलिन यार थोड़ा समझ भाई समझ। अबे यहाँ से रास्ता मुझे दिख चुका है जो कि थोड़ा दूर तो है, मगर मैं बाइक से जा सकता हूँ। आगे का रास्ता यहाँ पर जो कि देख लो काफ़ी लंबा चौड़ा, यहाँ से मुझे चार जंप करने पड़ेंगे और तब जा कर के मैं पहुँच पाऊँगा उस जगह पर। यार ये तो दूर से रास्ता दिख नहीं रहा था, सामने आने पर ये रास्ता। और ये क्या भाई, ये ट्रक कौन छोड़ गया? और ये जाल का रास्ता, फ्रैंकलिन बस अच्छे से चढ़ना, संभल कर भाई। ये देख लो ये फिर नीचे गिर गया यार। ये ट्रक लेते हैं और चलते हैं भाई यहाँ से। गाइस बहुत ज़्यादा दिक्कत रास्ता है भाई, इतने पतले जगह पर, इतने कम जगह पर मुझे ट्रक ड्राइविंग करना पड़ेगा। और ट्रक ड्राइविंग गाइस पता ही है काफ़ी खतरनाक है यार। बस मुझे आराम आराम से यहाँ से निकालना पड़ेगा भाई, आगे पीछे करके, बस ट्रक का टेलर ना नीचे गिर जाए यार। बस चल गए चल गए भाई, पहुँच चुके भाई, एक कंटेनर का राउंड तो घूम चुके हैं। बस यार यहाँ पर ये लंबा वाला सामने जो है ना टर्निंग बहुत खतरनाक है यार, उसको मुझे किसी तरीके से पार कर लेना है। और अगर वो हो गया तो मैं पहुँच सकता हूँ यार। यहाँ पर मुझे लगता है मैं गया भाई, गिरना नहीं यार, गिरना नहीं बस भाई। फ्रैंकलिन संभल के चला भाई ट्रक।
अबे भाई यहाँ पर बस गिरना नहीं यार, बहुत ऊंचे हैं, गिरूंगा तो भाई यहाँ से फ़ौरन मर भी सकते हैं। भाई पहुँच चुके हैं यार बहुत मेहनत करने के बाद गाइज। और अब यहाँ पर मुझे लीवर तो दिख नहीं रहा सामने, वैसे देख लो इतने बड़े ट्रक से यहाँ पर हम आ चुके हैं, चारों तरफ जाली लगा हुआ है। ये लीवर कहाँ है यार, इसको भी मुझे ढूंढना पड़ेगा क्या भाई। ये रहा लीवर और मैंने इसको नीचे कर दिया। अब देखते क्या होता है। अबे यार ये क्या भाई, भूकंप जैसा हो रहा है। अबे पूरा एकदम ऐसा लग रहा है जैसे पूरा ज़मीन एकदम भूकंप आ गया है, पूरा एकदम धरती हिल रहा है यार। ये क्या हो गया भाई, ये क्या चीज़ है भाई सामने, और कुछ भी नहीं हुआ यार, ये तो सब फेक था भाई। अब मुझे यहाँ से नीचा उतरना पड़ेगा, उसके लिए तो भाई मुझे यहाँ से कूदना पड़ेगा, उसके अलावा कोई चारा है नहीं। तो यहाँ से कूदते हैं भाई, बस नीचे मत जाना, मैं नीचे आ चुका हूँ। चलते हैं फिर घर। भाई इसके फ्रैंकलिन के दादाजी तो एकदम बकवास थे यार, क्या क्या चीज़ पता नहीं क्या रखे हुए हैं। अबे यार ये क्या, ये सामने से ये क्या आ रहा है यार, ये तो बहुत विशाल टाइटन है यार। ये टाइटन हमारे शहर में क्या कर रहा है भाई, बहुत बड़ा यार, ये तो बहुत बड़ा हमारे शहर पे अटैक हो चुका है, ये बहुत ज़्यादा ही नुकसान पहुंचाएगा। पहले तो मैं चलता हूँ यार, मुझे यहाँ पर चक्कर आ रहे हैं या फिर मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा है या फिर मुझे नींद आ रही है। एक काम करता हूँ, मैं घर जा कर के सो जाता हूँ यार। यहाँ पर मुझे सब कुछ धुंधला धुंधला दिख रहा है भाई, ऐसा लग रहा है जैसे चक्कर आ रहा है, कुछ समझ में नहीं आ रहा। पहले घर चलते हैं और सोते हैं यार, बहुत देर मैंने सो लिया है। और अब मैं यहाँ पर न्यूज़ देखता हूँ भाई, यहाँ पर मैं अपनी टीवी ऑन करता हूँ पहले। यार ये क्या, ये क्या कर रहा है, कौन आ चुका है? अबे यार ये तो टाइटन है, ये कब हमारे शहर पर आ चुका है? और यार ये तो पूरे शहर को तबाह बर्बाद कर रहा है। अबे नहीं यार, इसने पूरी शहर को तबाही मचा डाली है। तो यार मुझे इसके लिए कुछ करना पड़ेगा यार, मेरा दिमाग जो है ना काम नहीं कर रहा यार, क्या करूँ क्या करूँ भाई, समझ में नहीं आ रहा यार। इतनी बड़ी आफत हमारे शहर पे आ चुका है। एक आइडिया मुझे आया जो कि एक वीडियो मैंने देखी, और अब नेक्स्ट देखते हैं क्या भाई, ये तो जुरासिक पार्क के अंदर जा रहा है, ये कहाँ पर जा रहा है भाई? ये तो दीवार वाली यानी कि टूटा वाला रास्ता जो है ना जुरासिक पार्क का, वहाँ पर ऊंची चोटी पर ये है। एक और लीवर, शायद से इस लीवर को क्लिक करने से जो कि ये टाइटन जो है ना वापस से हमारे शहर से चला जाएगा। तो करते हैं भाई इसको जा कर के जुरासिक पार्क के मेन गेट के पास आ चुका हूँ, लेकिन यार इसके अंदर जाना बहुत का मतलब बहुत ख़तरनाक है, क्योंकि इसके अंदर जो है ना बहुत ख़तरनाक ख़तरनाक डायनासोर रहते हैं।
भाई साहब मुझे उससे बचना पड़ेगा, बस उससे बच गया ना तो फिर मैं अपने शहर को बचा लूँगा किसी तरीके से। यार कहीं शहर को बचाने के चक्कर में मैं ना चला जाऊँ यार, कोई डायनासोर बस भीटे नहीं यार। ये देख लो शैतान का नाम लिया और ये हाजिर हो चुका है यार। सामने एक वो वाला जो बड़की गर्दन वाला है ना, इसको मैंने ही जुरासिक पार्क के अंदर जो कि डाला था वो वाले डायनासोर को, शायद मैं इससे मदद ले पाता, लेकिन यार नहीं यार, इसको मैं नहीं मरवा सकता हूँ यार। ये देख लो ये डायनासोर जो है ना मेरे सामने, अब यार एक दान में कितना ज़्यादा मेरा हेल्थ ख़त्म कर दिया यार। इससे मुझे बचना पड़ेगा, मुझे इसको मारना पड़ेगा। तो यार इसको मारना पड़ेगा क्योंकि ये जो है ना मेरे पीछे पागलों की तरह पड़ चुका है। मैं बाइक रोकता हूँ यार, सामने वो दिख रहा है, अभी फ़िलहाल तो वो रुक चुका है, लेकिन मुझे इसको मारना पड़ेगा वरना ये मुझे वहाँ तक पहुँचने ही नहीं देगा, वरना ये मुझे मार भी सकता है यार। मैं ये लगा और देख लो ये इसको गोली लगते ये मेरे पीछे आने लगा यार। भाई इसको जल्दी मार फ्रैंकलिन, जल्दी मार यार। ये गया भाई यार, कितना खतरनाक डायनासोर, यकीन नहीं हो रहा मैंने इसको मार दिया है। वैसे यार मेरा बंदा जो है ना गाइस देख सकते हो, फ्रैंकलिन तो हाथ में ही मोबाइल लेकर के घूम रहा है यार, जेब में रख ले भाई गिर जाएगा नीचे। अब यार अभी ये बच गया, वरना देखना ये, अबे ये क्या यार, दो दो डायनासोर के बच्चे भाई पीछे पड़ चुके यार, इसको मारना पड़ेगा क्योंकि ये जो है ना तुरंत ही मार देगा यार इसको बहुत जल्द। भाई जल्दी गन निकाल, मार फ्रैंकलिन जल्दी मार यार। इतना ज़्यादा खतरनाक डायनासोर ये सब है भाई यार। बस ये भी गया यार, मुझे इन सबको मारने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन यार मारना पड़ेगा क्योंकि इसी के इलाके में यार मैं आ चुका हूँ और इसी के इलाके में ही वो जगह है जहाँ पर लीवर रखा हुआ है और उसको मुझे किसी तरीके से नीचे टानना पड़ेगा, वरना ये जो है ना टाइटन यार इन सबको भी और मुझे भी मार देगा यार, पूरी शहर को तबाह कर देगा। सामने दिख रहा है ये रहा दरार और ये रहा लीवर, इसको नीचे करते हैं और देखते हैं क्या होता है अब यार इससे। अबे बस सही ही होना भाई। अबे यार ये जल्द फिर से भूकंप आ रहा है यार, ये कितनी खतरनाक यार। अबे यार ये तो टाइटन निकला यार, निकला नहीं निकली क्योंकि यार ये जो है ना फीमेल टाइटन है, मुझे लगता है कि ये इस टाइटन को हरा देगी और इसको मार करके वापस से अपने साथ ले जाएगी। देखते हैं यार क्या होता भाई। वो रहा वो बड़ा एकदम से बड़ा से बड़ा टाइटन यार, वो लोग गए भाई। मैं यहाँ से निकलता हूँ क्योंकि काफ़ी खतरनाक ये जुरासिक पार्क का जंगल, मैं किसी तरीके से घर आ चुका हूँ यार। अब ये आवाज़ कैसे, अबे यार ये क्या यार, ये तो फीमेल टाइटन भी इसके साथ मिली हुई है यार, ये तो सब लोगों को मार रहा है भाई, पुलिस वालों को भी नहीं छोड़ रहा है। अब यार बच भाई, जल्दी से भाग। अबे नहीं टाइटन यार, ये तो सबको कुचल देगा। अबे यार इसकी मेरी वजह से यार बहुत सारे मासूमों की जान गई यार, ये तो सबको कुचल डाला यार। अब पता चला कि ये जो फीमेल टाइटन है यार, ये भी इसके साथ मिल चुकी है और दोनों मिलकर हमारे शहर पे बहुत ज़्यादा ही तबाही मचा रहा है। तो मुझे इसको मारना पड़ेगा, किसी तरीके से कुछ तो करना पड़ेगा। मैं काम करता हूँ, जहाँ से ये टाइटन दोनों आया है ना, उसी जगह पर मैं चलता हूँ और देखता हूँ कि आखिर क्या माजरा है यार, कैसे ये सब हो रहा है, ये टाइटन कहाँ से आ रहे हैं हमारे शहर पे। यार फ्रैंकलिन, ये तोड़ने फोड़ने की जगह नहीं है भाई, स्पीड में चला कार भाई, अच्छे से ड्राइव कर प्लीज़ यार, किसी तरीके से वहाँ तक पहुँच भाई। अबे यार ये कार भी ज़्यादा स्पीड चल नहीं रही। फ्रैंकलिन प्लीज़ यार, काफ़ी ज़्यादा फास्ट, फुल फास्ट में चला भाई। अबे बस पहुँचने ही वाले उस जगह पर यार। ये रहा वो, और ये जो है ना गाइस डायनासोर, जिसको मैंने कल जुरासिक पार्क के अंदर रखा था, और आज ये देख लो गाइस मेरी मदद करने के लिए आ चुका है। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे इसके अंदर जाना चाहिए, मैंने सोच लिया इसके अंदर जाना है। और इसके पीछे भी देख लो गाइस निकलने का जो है ना रास्ता है। मैं इसके अंदर जाता हूँ, मुझे जाना ही पड़ेगा भाई, अपने शहर के खातिर कुर्बान होना पड़ेगा भाई। मैं जैसे अंदर गया भाई, मैं तो जैसे बाहर यार, मैं तो बहुत बड़ा हो गया यार। मेरी साइज देखो टाइटन के मुकाबले हो चुका है, और अब तो मैं उस टाइटन को छोड़ूंगा नहीं यार। दोनों टाइटन को अब मैं ख़त्म कर दूंगा, क्योंकि ये बहुत सारे मासूमों की जान ले रहे हैं यार। मैं इसको अब छोड़ने वाला भी नहीं हूँ यार। मैं चलता हूँ इन सबको मारने के लिए यार। काफ़ी दूर ये लोग चले गए हैं। ये लो टाइटन, और यार ये फीमेल टाइटन, अब इसको भी मैं नहीं छोड़ूंगा। ये लो मेरा अब सुपर पंच यार, इसको एक पंच में मारता हूँ। अब मेरे को गुस्सा आ रहा है, ये लगा एक पंच यार। ये मैंने इन सारे दोनों टाइटन को ख़त्म कर दिया यार, इतने बड़े बड़े टाइटन को। वैसे गाइज आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। ऐसे ही मज़ेदार INDIAN BIKES DRIVING 3D की वीडियो देखने के लिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तो आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय बाय।